नमस्कार दोस्तों, मैं दिनेश पांडे आप सभी का Competition Community में स्वागत करता हूं। कैसे हैं आप लोग? पढ़ाई चल रही है, बहुत जोर-जार से तैयारी करना है और एकदम मतलब पूरा अपने आप को समर्पित कर देना है पढ़ाई में, है ना, क्योंकि हमको पोस्ट पाना है इस बार। क्लियर है? चलिए, तो हम लोग का सेशन जो चल रहा है, हम लोग जो क्लास ले रहे हैं, जो पढ़ा रहे हैं, वो है आपका कॉन्स्टिट्यूशन। कॉन्स्टिट्यूशन में बहुत सारे पोर्शन हो चुके हैं क्लियर। लास्ट क्लास जो <clears throat> लास्ट वीडियो मतलब जो गया था उसमें मैंने भाग नौ पंचायत के बारे में बताया था, ठीक है, क्लियर। आज का जो वीडियो है, मैं यहाँ पर आपको जैसे लास्ट क्लास में मैंने कहा था कि जो सेकंड वीडियो होगा पंचायत वाला नगरीय निकाय वाला, उसको मैं बताऊंगा और उसमें पूरे पंचायत के और नगरीय निकायों के कूट वाले क्वेश्चन होंगे, मगर मैं उसको थोड़ा ड्रॉप कर रहा हूँ। ड्रॉप इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि टोटल मेरे को बनाने हैं दस वीडियो, मतलब दस लेक्चर करने हैं मुझे। जो दसवां लेक्चर होगा ना, लास्ट वाला लेक्चर, उसमें मैं क्या करूँगा कि उसमें नगरीय निकाय और पंचायत दोनों के लगभग तीस से चालीस क्वेश्चन मैं रखूंगा उसमें, क्लियर। इसलिए लास्ट वीडियो जो रहेगा ना, लास्ट लेक्चर जो हमारा रहेगा, उसमें पंचायत और नगरीय निकाय दोनों के कूट वाले क्वेश्चन रखूंगा। आज के वीडियो में मैं थोड़ा सा आगे बढ़ गया हूं, कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स बता रहा हूं जहां से क्वेश्चन बनते हैं, क्लियर। उसका नेक्स्ट वीडियो में आपात उपबंध और संविधान संशोधन वाला रहेगा, क्लियर। और उसके बाद जो लास्ट वीडियो होगा अपना, जो दसवां वीडियो होगा ना, दसवां लेक्चर जो होगा ना, वो पूरा पंचायत और नगरीय निकायों का होगा, क्लियर है। क्योंकि वहां से बहुत क्वेश्चन आते हैं, क्योंकि व्यापम एग्जाम ले रहा है तो व्यापम का तो फेवरेट हो जाता है आपका पंचायत और नगरीय निकायों से क्वेश्चन। तो मैं चाह रहा हूं कि अंतिम में मस्त आराम से तीस से चालीस क्वेश्चन करेंगे, सिर्फ और सिर्फ एमसीक्यू करेंगे और पूरा का पूरा पंचायत नगरीय निकायों को कवर कर लेंगे, ठीक है ना, क्लियर। तो हड़बड़ाना नहीं है कि आज दूसरा वीडियो जा रहा है, नगरीय निकाय वाला नहीं गया, इस बात को लेकर के बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। दसवां लेक्चर होगा नगरीय निकायों का और पंचायत से संबंधित, क्लियर है, ठीक। तो चलो, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है आज का जो हमारा टॉपिक है वो है हमारा इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स। ये इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स आपका मैं शुरू किया हूं आर्टिकल दो सौ उनचास से। आर्टिकल दो सौ उनचास से लेकर के आर्टिकल तीन सौ बयालीस तक पूरे के पूरे आर्टिकल्स बता रहा हूं। इसी में आपका वो निर्वाचन आयोग आ जा रहा है, इसी में आपका वो भाषा वाला आ जा रहा है, इसी में आपका संघ लोक सेवा आयोग आ जा रहा है, मतलब सबको एक साथ मिक्स करके मैं आपको बता रहा हूं। फिर उसके बाद इसमें से संबंधित हम लोग क्या करेंगे, एमसीक्यू करेंगे, क्लियर है। देखो जितना आर्टिकल्स बता रहा हूं ना, ईमानदारी से उसको पढ़ लेना, जिससे बाहर संविधान में क्वेश्चन नहीं जाएगा, ठीक। अगर आपको लगता है कि हाँ सर सच बोल रहे हैं तो ईमानदारी से उसको पढ़ लेना बस, फिर आप खुद ही देख लोगे कि हाँ यार इससे बाहर तो क्वेश्चन जा ही नहीं रहा है, क्लियर है, ठीक। तो चलो शुरुआत करते हैं, समय वेस्ट नहीं करते ज़्यादा, बहुत डायलॉगबाजी हो गई, तो एक बार फिर से जोर से बोल दो, आर या पार, पैदल या कार, क्लियर। चलो देखते हैं।
ठीक, तो इसमें इंपॉर्टेंस आर्टिकल, तो एक एक आर्टिकल्स बता रहा हूं, ठीक, उसके नाम के साथ बता रहा हूं ताकि इसको आप याद रखो, और फिर उसके हम लोग, उसके बाद हम लोग इसको करेंगे एमसीक्यू करेंगे। तो देखो आर्टिकल पहले 249, आर्टिकल 249 जो है ये बोलता है आपातकाल से संबंधित। आपातकाल से संबंधित कहने का मतलब ये है कि जब देश में इमरजेंसी लगी हो, ठीक, तो जब देश में इमरजेंसी लगी हो तो यहां पर राज्यसभा को ये अधिकार होता है, किसको? राज्यसभा को ये अधिकार है कि वो राज्य सूची के विषय से, ठीक, राज्यसभा का अधिकार है कि राज्य सूची के विषय से कानून बनाने के लिए, कानून बनाने की, सॉरी बनाने के लिए नहीं, कानून बनाने की अनुशंसा कर सकता है। ठीक, कौन सा आर्टिकल है? आर्टिकल 249। चूंकि राज्य सूची के विषय से कानून बनाने का अधिकार राज्य को होता है, मगर जब देश में इमरजेंसी लगी हो तो आर्टिकल 249 के तहत राज्यसभा को यह अधिकार हो जाता है, ये कर सकता है वो कि वो राज्य सूची के विषय से कानून बनाने के लिए परामर्श या सलाह दे सकता है। ठीक है, क्लियर कि बना लो राज्य सूची के विषय से कानून, क्लियर है। ठीक, उसके बाद आर्टिकल 262, तो आर्टिकल 262 बोलता है नदी जल विवाद, कि अगर दो राज्यों के बीच किसी नदी के जल को लेकर के विवाद हो रहा है तो उसका निपटारा करने की बात कही गई आर्टिकल 262 में, और निपटारा किसके द्वारा किया जाएगा? सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। जैसे छत्तीसगढ़ का चल रहा है महानदी के जल को लेकर के, उड़ीसा छत्तीसगढ़ सरकार के मध्य, ठीक, ओके, वैसी कावेरी नदी को लेकर के चल रहा था, ओके। तो इस प्रकार से अगर नदी को लेकर के, नदी के जल को लेकर के किसी प्रकार का अगर विवाद होता है तो इसके बारे में बताया गया आर्टिकल 262 में, और इन विवादों का निपटारा कौन करेगा? सुप्रीम कोर्ट करेगा। क्लियर, ठीक, ओके। उसके बाद आर्टिकल 263 ये अंतरराज्यीय परिषद के बारे में बोलता है, अंतरराज्यीय परिषद के गठन के बारे में बोलता है कि एक अंतरराज्यीय परिषद होगा, ठीक, वो हर एक दो साल में क्या करेगा, दो राज्यों के मध्य किसी प्रकार के विवाद है या किसी प्रकार का कोई मैटर चल रहा है तो उन विवादों को निपटारा करेगा, ठीक, ओके। तो आर्टिकल 263 अंतरराज्यीय परिषद के बारे में है। उसके बाद <clears throat> आर्टिकल 266, तो आर्टिकल 266 संचित निधि के बारे में बात करता है, ठीक। फिर उसके बाद आर्टिकल 267 आकस्मिक निधि के बारे में बात करता है, क्लियर। फिर उसके बाद आर्टिकल 268 सर्विस टैक्स, सेवा कर, सर्विस टैक्स के बारे में बात करता है, क्लियर। फिर उसके बाद आर्टिकल 269 ए, तो I G S T, integrated goods and service tax. Integrated goods and service tax कहने का मतलब ये होता है कि जब एक राज्य से दूसरे राज्य के बीच जब कोई सामान जाता है, ठीक, तो उसमें जो टैक्स लगेगा वो कहला जा, वो कहलाता है I G S T, integrated service goods and service tax. ठीक, दो राज्यों के मध्य सामान को लेकर के जो टैक्स लगाया जाता है उसी को कहा जाता है आई जी एस टी, और इसके बारे में बताया गया है आर्टिकल 269 ए। क्लियर, ठीक। उसके बाद आर्टिकल 270, आर्टिकल 270 कर के बारे में है, टैक्स के बारे में, और कौन सा टैक्स है, इनकम टैक्स। ठीक, आर्टिकल 272 ये भी टैक्स के बारे में है, उत्पाद शुल्क। ठीक, केंद्र लगाएगा, राज्य वसूलेगा, राज्य रखेगा, इस टाइप का मैटर जो रहता है वो सब मैटर में है ये आर्टिकल 270 और 272। क्लियर है, ठीक। उसके बाद आर्टिकल 275, आर्टिकल 275 बोलता है अनुदान के बारे में, राज्यों को जो अनुदान दिया जाता है उसके बारे में, आर्टिकल 275। उसके बाद <clears throat> आर्टिकल 279 ए, ये जीएसटी के बारे में है, goods and service tax. 269 A IGST है। और उसके बाद आर्टिकल टू, सॉरी एक मिनट रुको, ठीक, आर्टिकल 279 ए किसके बारे में, जीएसटी के बारे में, और 269 ए आईजीएसटी के बारे में है। क्लियर है, ठीक, ओके। फिर उसके बाद आर्टिकल 280 तो केंद्रीय वित्त आयोग के बारे में है। ठीक, केंद्रीय वित्त आयोग है, इसका अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा, इनका कार्यकाल 5 साल का होगा, और ये क्या काम करेंगे, राज्य और केंद्र के मध्य वित्त का बंटवारा, किसका बंटवारा, वित्त का बंटवारा। ठीक, क्लियर, कौन, केंद्रीय वित्त आयोग। क्लियर है, ठीक है। आर्टिकल 280, फिर 281 वित्त आयोग की रिपोर्ट, वित्त आयोग अपनी रिपोर्ट देगा किसको, राष्ट्रपति को, तो वित्त आयोग की रिपोर्ट के बारे में बताया गया आर्टिकल 281 में। फिर उसके बाद आर्टिकल 292 तो केंद्र द्वारा ऋण लेना, केंद्र जो विदेशों से, वर्ल्ड बैंक से, आईएमएफ से, जो विदेशों से जो ऋण लेती है उसके बारे में बताया गया आर्टिकल 292 कि केंद्र के द्वारा ऋण लेना। ठीक, उसके बाद आर्टिकल 293 राज्य के द्वारा ऋण लेना, राज्य द्वारा ऋण, राज्य सरकार भी विदेशों से, वर्ल्ड बैंक से, आईएमएफ से ऋण लेती है, ठीक। तो इसके बारे में बताया गया आर्टिकल 293। यहाँ पर ये मगर जरूर है कि अगर राज्य सरकार ऋण ले रही है तो इसके बारे में सबसे पहले केंद्र सरकार को बताना पड़ेगा। केंद्र सरकार के अनुमति पर ही क्या लेंगे, वो ऋण लेंगे, ठीक है। तो राज्य सरकार जब भी वर्ल्ड बैंक से, आईएमएफ से ऋण लेगी तो इसके बारे में सबसे पहले किसको बताएगी, केंद्र सरकार को बताएगी, ठीक है, क्लियर। मगर केंद्र सरकार किसी को नहीं बताएगी, हाँ राष्ट्रपति को इन्फॉर्म जरूर करती है, बताती जरूर है, ठीक है। तो 292 केंद्र द्वारा ऋण लेना विदेशों से और 293 राज्य द्वारा ऋण लेना, क्लियर, ठीक। उसके बाद <clears throat> आर्टिकल 300 ए, तो यहां पर है संपत्ति का अधिकार। संपत्ति का अधिकार जो है ये पहले हमारा मूल अधिकार था, मगर इसको 44वां संविधान संशोधन 1978 में हटाया गया मूल अधिकार से और इसको एक आर्टिकल देकर ना, एक आर्टिकल में रख दिया गया, वो आर्टिकल है 300 ए। तो संपत्ति का अधिकार अब किस प्रकार का अधिकार है, एक कानूनी अधिकार है, ठीक, विधिक अधिकार है हमारा, क्लियर है, ओके। उसके बाद आर्टिकल 312 तो अखिल भारतीय सेवा के बारे में है, ठीक। तो अखिल भारतीय सेवा के सृजन करने का, नई अखिल भारतीय सेवा के सृजन करने का अधिकार किसको है, राज्यसभा को है, यही अनुशंसा कर सकती है, ठीक है, अखिल भारतीय सेवा के सृजन करने का, ओके, ठीक। उसके बाद आर्टिकल 215, 215 बोलता है यूपीएससी मतलब संघ लोक सेवा आयोग और राज्य लोक सेवा आयोग पीएससी, ठीक है, ओके। यहां पर थोड़ा ध्यान देना कि संघ लोक सेवा आयोग जो है इसके अध्यक्ष सदस्य की नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा, राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्य की नियुक्ति राज, राज्यपाल करेगा, ठीक, राज्य के। मगर राज्य लोक सेवा आयोग की पद मुक्ति, जो अध्यक्ष और सदस्य उनकी पद मुक्ति राज्यपाल नहीं करता, ठीक है, सिर्फ नियुक्ति करेगा, उनको शपथ दिला देगा, मगर उनकी पद मुक्ति करने का अधिकार राज्यपाल या राज्य सरकार को नहीं होता, ठीक है। कहाँ का, राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों का, क्लियर। ये चूंकि अखिल भारतीय सेवा के अधिकारी होते हैं तो ये पूरा का पूरा केंद्र पर डिपेंड होता है, ठीक है, क्लियर। तो राज्य लोक सेवा आयोग की पद मुक्ति कौन नहीं करता, राज्यपाल नहीं करता, वो राष्ट्रपति के हाथ में होता है, ठीक है, क्लियर, ध्यान देना इस बात को। उसके बाद <clears throat> आर्टिकल 320 तो यूपीएससी के कार्य, संघ लोक सेवा आयोग जो कार्य करेगा उसके बारे में है, ठीक। उसके बाद आर्टिकल 322 इनकी रिपोर्ट, संघ लोक सेवा आयोग अपनी रिपोर्ट, अपनी रिपोर्ट जो बनाएगा सालाना वो राष्ट्रपति को देगा, और राज्य लोक सेवा आयोग जो अपनी रिपोर्ट बनाएगा वो राज्यपाल को देगा, क्लियर। तो इनकी रिपोर्ट के बारे में है। उसके बाद आर्टिकल 324 तो केंद्रीय निर्वाचन आयोग के बारे में है, ठीक, ओके, इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा। यहां पर थोड़ा सा ध्यान देना कि केंद्रीय निर्वाचन आयोग के अध्यक्ष और जो उसके सदस्य हैं, तीन सदस्यीय होता है, ठीक, तो इनका जो वेतन होता है वो सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश के बराबर होता है। थोड़ा सा इस बात को ध्यान देना, ठीक है, कि केंद्रीय निर्वाचन आयोग के वेतन भत्ते सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश के बराबर होते हैं, समान होते हैं, ठीक, इस बात को याद रखना जरूर है। क्लियर, ठीक है। उसके बाद आर्टिकल 325, आर्टिकल 325 बोलता है समान मतदान का अधिकार। समान मतदान का अधिकार कहने का मतलब ये हो गया कि यहाँ पर धर्म, जाति, लिंग के आधार पर किसी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाएगा, सभी को समानता का अधिकार है, चाहे वो पुरुष हो चाहे वो स्त्री हो, सभी को मतदान करने का अधिकार है आर्टिकल 325 के तहत, ठीक है, क्लियर। उसके बाद आर्टिकल 326 वयस्क मताधिकार, क्लियर, कि वयस्क मताधिकार मतलब जिसकी उम्र 18 साल या उससे ऊपर है वो मतदान करने के लायक है या मतदान कर सकता है वो, तो वयस्क मताधिकार आर्टिकल 326, इसको कई बार पूछ चुका है, ठीक है, क्लियर, ठीक। फिर आर्टिकल 327 निर्वाचन से संबंधित नियम बनाने का अधिकार किसको, केंद्र को या संसद को, केंद्र द्वारा नियम बनाना निर्वाचन से संबंधित, ठीक, आर्टिकल 327, क्लियर। फिर उसके बाद आर्टिकल 328 राज्य द्वारा निर्वाचन से संबंधित नियम बनाना, राज्य सरकार द्वारा, राज्य सरकार या राज्य विधानसभा दोनों बोल सकते हैं ना, निर्वाचन संबंधित नियम, ठीक है, क्लियर। उसके बाद आर्टिकल 330, तो आर्टिकल 330 बोलता है लोकसभा में एससी एसटी का आरक्षण। आर्टिकल 331 लोकसभा में एंग्लो इंडियन का आरक्षण, भले ये समाप्त हो गया है, ठीक, मगर फिर भी याद रखना है इसको, आर्टिकल को याद रखना है, ठीक है, क्लियर, ओके। फिर उसके बाद <clears throat> आर्टिकल 332 राज्य विधानसभा में एससी एसटी का आरक्षण, मतलब उनकी सीटों का, ठीक। और उसके बाद <clears throat> राज्य विधानसभा में एंग्लो इंडियन का, ठीक है, भले समाप्त हो गया एंग्लो इंडियन का, मगर फिर भी याद रखना है, आर्टिकल याद रखने में कुछ नहीं है, आर्टिकल को याद रखना है। क्लियर? ठीक। उसके बाद <clears throat> आर्टिकल तीन सौ इकतीस अड़तीस राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग। ठीक। उसके बाद आर्टिकल तीन सौ अड़तीस ए राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग, एसटी आयोग। ठीक है। उसके बाद आर्टिकल 340 पिछड़ा वर्ग आयोग, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग। ठीक, क्लियर। उसके बाद आर्टिकल 341 राष्ट्रपति द्वारा किसी भी जाति को एससी घोषित करना। फिर आर्टिकल 342 राष्ट्रपति द्वारा किसी भी जाति को एसटी घोषित करना। ठीक है, क्लियर, ओके। तो इतना आर्टिकल्स आपको याद रखना है, समझ में आ रहा है। 249 से लेकर के 342 तक। ओके, चलो अब देखते हैं अपन एमसीक्यू। आर्टिकल से क्वेश्चन आता है ना, सॉरी 350, सॉरी सॉरी सॉरी, एक आर्टिकल तो बचा था, सॉरी। ठीक, 350 ए, आर्टिकल 350 ए बोलता है कि प्राथमिक शिक्षा, ठीक, मातृभाषा में ग्रहण करना, कि हम अपनी प्राथमिक शिक्षा अपनी भाषा में ही ग्रहण, अपनी लैंग्वेज में ग्रहण कर सकते हैं। आर्टिकल 350 ए बोलता है। क्लियर है? ठीक, ओके, इतना याद रखना है आपको आर्टिकल। सॉरी मैं 342 तक बोला नहीं, 350 ए तक है। क्लियर। उसके बाद 352 आपका आपातकाल आ जाता है, उसको अपन अलग से पढ़ेंगे। क्लियर। चलो अब देखते हैं अपन एमसीक्यू, ए सॉरी, हम्म, चलो सीधा। <clears throat> जबान लड़खड़ा रही है आज मेरी, क्यों लड़खड़ा रही समझ में नहीं आ रहा है, बोल क्या रहा हूं मैं। <clears throat> होता है कभी कभी हो जाता है, ज़्यादा टेंशन लेते हो ना, इसलिए टे-, टेंशन नहीं लेना चाहिए यार, पता टेंशन लेकर ना पढ़ाई नहीं होती है। हमको लगता है जरूर हड़बड़ा रहे हैं, मेरे को पता है बहुत लोग हड़बड़ा रहे हैं, बहुत स्टूडेंट हड़बड़ा रहे हैं कि अरे यार इतना सिलेबस बचा है। अरे जो कर चुके हो पहले उस पर कॉन्सेंट्रेट करो, जो हो चुका है ना पहले उसको अच्छे से तैयार करो। जरूरी नहीं कि 50 ठो बुक पढ़ोगे तो ही सिलेक्शन होगा, एक पढ़ो मगर बेस्ट पढ़ो। सुन में आ रहा है? सिलेक्शन तभी होना है। क्वेश्चन कोई पृथ्वी के बाहर से नहीं पूछने वाला, क्वेश्चन इसी यहीं से है, इसी पृथ्वी इसी ब्रह्मांड के अंदर का ही क्वेश्चन है जो भी है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, क्वेश्चन छांटने वाला कोई भगवान तो है नहीं ना, इंसान ही है ना। ठीक, तो पढ़ो इतना कि पूछे जहां से पूछना है, हमसे बनेगा, बात खत्म।
क्लियर? बस ये विश्वास रख के पढ़ाई करो। ओके, क्लियर। चलो क्वेश्चन देखते हैं अपन। तो क्वेश्चन है क्षेत्रीय परिषद का गठन किसके द्वारा किया जाता है? तो क्षेत्रीय परिषद का गठन किया जाता है राष्ट्रपति के द्वारा। ठीक है, किसके द्वारा? राष्ट्रपति। भले भारतीय संविधान के किसी भी आर्टिकल में क्षेत्रीय परिषद के बारे में नहीं है, मगर क्षेत्रीय परिषद का गठन किसके द्वारा किया जाता है? राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। ठीक है, आगे इससे संबंधित एक और क्वेश्चन है, वहां पर थोड़ा उसका डिटेल बता दूंगा मैं। क्लियर? ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 की धारा 15 के अनुसार भारत में कितने क्षेत्रीय परिषदों का गठन किया जाना था? यही क्वेश्चन के बारे में बोल रहा था। ऑप्शन 4, 5, 6, 7। तो 5 क्षेत्रीय परिषद का गठन किया जाना था, उत्तर, दक्षिण, पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, पूरब, पश्चिम और मध्य, ये 5 क्षेत्रीय परिषद का गठन किया जाना था। ठीक है, क्लियर। तो कितना? 5। तो भारत में वर्तमान में कितने क्षेत्रीय परिषद है? 5 क्षेत्रीय परिषद है। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राज्यीय परिषद का गठन संविधान के किस अनुच्छेद के तहत किया गया है? तो अंतर्राज्यीय परिषद का गठन कौन सा आर्टिकल है? आर्टिकल है आपका 263। ठीक, 280 आपका वित्त आयोग है। ठीक, 293 राज्य द्वारा ऋण है, राज्य द्वारा ऋण लेना है। ठीक है, तो कौन सा आर्टिकल 263 में है। चलो नेक्स्ट, केंद्र और राज्य में राजस्व के वितरण में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निम्नलिखित में से कौन निभाता है? मतलब केंद्र और राज्य में जो वित्त से संबंधित मैटर होता है उसको सबसे महत्वपूर्ण कौन सा ऐसी संस्था है जो अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, ये पूछ रहा है। ठीक है, ऑप्शन योजना आयोग, वित्त आयोग, राष्ट्रीय विकास परिषद, अंतर्राज्यीय परिषद। तो केंद्र राज्य के मध्य वित्त का बंटवारा करने का जिम्मा दिया गया है वित्त आयोग को, यह भारतीय संविधान का आर्टिकल 280। क्लियर? ठीक, नेक्स्ट, वित्त आयोग का मुख्य कार्य है केंद्रीय करों में राज्य के भाग तथा केंद्र द्वारा राज्यों के लिए दिए जाने वाली वित्तीय सहायता के सिद्धांत निर्धारित करना, राज्य पर वित्तीय नियंत्रण, केंद्र पर वित्तीय नियंत्रण, उपरोक्त में से कोई नहीं। सिंपल सा है, आर्टिकल 280 में बताया हूं कि केंद्रीय वित्त आयोग का काम क्या है। केंद्रीय वित्त आयोग का काम सिर्फ ये है कि वो केंद्र और राज्य के मध्य करों का बंटवारा करे, वित्त का बंटवारा करे। तो क्या काम हो जाएगा उसका? काम हो जाएगा उसका ए, कि केंद्रीय करों में राज्य के भाग तथा केंद्र द्वारा राज्यों के लिए दिए जाने वाली वित्तीय सहायता के सिद्धांत निर्धारित करना, ये इसका काम होता है। क्लियर? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा संघ और राज्यों के लिए लोक सेवा आयोग का प्रावधान किया गया है? संघ लोक संघ और राज्य के लोक सेवा आयोग का, तो कौन सा आर्टिकल है? 310, 312, 313, 315। तो कौन सा आर्टिकल है आपका? 315। 312 तो आपका अखिल भारतीय सेवा है, मगर यूपीएससी, एनपीएससी, स्टेट पीएससी, इसके बारे में कौन सा आर्टिकल है? 315 नंबर का आर्टिकल है। ठीक है, क्लियर। चलो नेक्स्ट, क्वेश्चन, नीचे दिए गए दिए हुए दोनों वक्तव्यों पर विचार कीजिए, इनमें से एक को कथन कहा गया है, दूसरे को कारण कहा गया है। ठीक है, चलो देख लेते हैं ऑप्शन। कथन, संघ लोक सेवा आयोग एक स्वतंत्र संगठन है। कारण, संघ लोक सेवा आयोग एक संवैधानिक निकाय है, स्वतंत्र नहीं है, इंडिपेंडेंट नहीं है, उसके ऊपर भी तो नियंत्रण है। ठीक, संविधान के द्वारा ही काम करेगा वो, संविधान से हट करके काम नहीं करेगा। तो कथन तो टोटली गलत कि स्वतंत्र निकाय नहीं है, इंडिपेंडेंस बॉडी नहीं है वो। ठीक है, क्लियर। कैसी संस्था है वो, एक संवैधानिक है, तो कथन तो पहले ही गलत, तो आगे पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। सही क्या है, केवल आर। अब ऑप्शन देख लेते हैं, तो ऑप्शन आ जाएगा आपका डी, ए गलत आर सही। स्वतंत्र संगठन तो है नहीं, उसको ज्यादा डिफाइन करने की जरूरत ही नहीं है, स्वतंत्र लिखा मतलब खत्म गेम। ठीक, क्लियर। तो आंसर क्या हो जाएगा, केवल डी, ए गलत है, आर सही है। वो एक संवैधानिक बॉडी है क्योंकि संविधान में उसका वर्णन किया गया है। ठीक है ना, अपने मन से कोई भी काम नहीं करेगा, वो एक सीमा के अंदर ही रह करके काम करेगा। क्लियर, ठीक, क्योंकि उसको रिपोर्ट देना रहता है राष्ट्रपति को। क्लियर, ठीक, चलो नेक्स्ट, द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग किससे संबंधित था? <clears throat> उत्तम शासन के लिए सांस्थितिक व्यवस्था में सुधार, भारतीय दंड संहिता और आपराधिक न्याय प्रणाली में सुधार, सार्वजनिक जीवन में भ्रष्टाचार को कम करने के लिए लोकपाल तंत्र का सृजन करना, शहरी शासन और प्रबंधन के लिए उपाय निकालना। सरकार द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग जो 2005 में गठित हुआ था ना, ठीक है, क्लियर, इसका काम उत्तम शासन के लिए था। ठीक, कि शासन को कैसे मजबूत करना है, किस प्रकार से शासन काम करे, ठीक है, इन सब के बारे में इसमें बताया गया था, शासन से संबंधित था ये। क्लियर, सुशासन की स्थापना से संबंधित। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, उत्तम शासन के संस्थात्मक व्यवस्था में सुधार। एक काम करना, द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग का अध्यक्ष कौन था, इसका आप मुझे आंसर देंगे कमेंट्स बॉक्स में कि द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग का अध्यक्ष कौन था। ठीक है, क्लियर, ये आंसर आप बताएंगे मुझे कमेंट्स बॉक्स में, याद से, कोई भूलेगा नहीं। ठीक, ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, रिटर्निंग अधिकारी कौन होता है? वह अधिकारी जो भूमि को दिए जाने के अस्वीकृति प्रार्थना पत्र को वापस करता है, वह अधिकारी जिसे अपने मूल विभाग में वापस भेजा जाता है, वह अधिकारी जो राज्य विधानसभा सचिवालय का प्रधान होता है, वह अधिकारी जो किसी निर्वाचन क्षेत्र में चुनाव के लिए उत्तरदायी होता है और परिणाम की घोषणा करता है। हाँ, रिटर्निंग अधिकारी, ठीक, ओके, वही होता है जो चुनाव के लिए उत्तरदायी होता है और अंत में फिर वही परिणाम की घोषणा करता है। ठीक है, क्लियर, ओके, ध्यान देना इस बात को। जैसे मान लो लोकल चुनाव हो रहा है, ठीक है, तो एक रिटर्निंग अधिकारी की नियुक्ति कर देगा कलेक्टर कि भाई ये रहेगा और पूरा का पूरा जिम्मा इसी के अधिकार रहेगा। या सामान्यतः जो जिले में अगर चुनाव होता है तो उसकी पूरी जिम्मेदारी मुख्य निर्वाचन आयुक्त जिले का कौन होता है, पूरा कलेक्टर ही होता है। ठीक है, वो पूरा का पूरा क्या करेगा, अपने नियम को फॉलो करेगा, फिर अपने साथ ही किसी व्यक्ति को रखेगा जिसको जिम्मा सौंप देगा कि भाई ये ये चीज़ें देखते रहना। मगर पूरा मुख्य रूप से अगर जिले में चुनाव हो रहा है तो इसका मुख्य जिम्मेदार, मतलब पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी होती है, उस जिले के कलेक्टर की होती है, क्योंकि वो जिले का निर्वाचन आयोग भी, आ, आयुक्त भी होता है, ठीक, जिले का होता है। क्लियर है? ठीक, तो आंसर क्या हो जाएगा, डी। नेक्स्ट, निर्वाचन आयोग, सर्वोच्च न्यायालय, संघ लोक सेवा आयोग, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षा का कार्यालय जैसी संस्थाओं में कौन सा एक लक्षण समान है? मतलब निर्वाचन आयोग, सर्वोच्च न्यायालय ले लो, लोक सेवा आयोग ले लो, सीएजी ले लो, इन सब का कार्यालय, जितनी संस्थाएं हैं इन सब में कॉमन क्या है, ठीक, क्या चीज कॉमन है इसमें? तो देखते हैं अपन ऑप्शन। वे परामर्शदात्री संस्थाएं हैं, वे संविधानितर संस्था हैं, वे विधान मंडलों द्वारा नियंत्रित हैं, वे संवैधानिक संस्थाएं हैं। परामर्श तो नहीं, ठीक, क्लियर। विधानमंडल द्वारा नियंत्रित है तो बिल्कुल नहीं। अब ये संविधानितर, ठीक, क्लियर, ओके। और दूसरा है संवैधानिक संस्थाएं। इंग्लिश अगर देखोगे तो इंग्लिश में लिखा है non constitutional institutional. Non constitutional मतलब गैर संवैधानिक संस्था। चूंकि यूपीएससी के बारे में वर्णन किया गया है संविधान में, सर्वोच्च न्यायालय भी है आपका आर्टिकल में, ठीक, सीएजी भी है आपका आर्टिकल में, निर्वाचन आयोग भी है आर्टिकल में, तो इन सब के बारे में पहले से ही बताया गया कि इसमें संविधान में, तो ये नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल इंस्टीट्यूट तो है नहीं, तो एक कैसी संस्था है, कॉन्स्टिट्यूशनल इंस्टीट्यूट है, कॉन्स्टिट्यूशन बॉडी है ये। तो आंसर क्या हो जाएगा, डी। कैसी संस्थाएं हैं, संवैधानिक संस्थाएं हैं, ठीक है। कभी कभी हिंदी कंफ्यूज करता है ना, इंग्लिश पढ़ लिया करो, पढ़ लिया करो, भले इंग्लिश कमजोर है हमारी, मेरी, मैं अपनी बात कर रहा हूँ, मगर फिर भी कभी-कभी कुछ सरल शब्द होते हैं इंग्लिश के तो समझ में आ जाते हैं। क्लियर है? तो इंग्लिश भी एक बार देख लिया करो अगर हिंदी समझ में नहीं आता है तो। ओके, ठीक, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। संविधान लागू होने के बाद राष्ट्रपति ने पहली बार कब दो व्यक्तियों को मुख्य निर्वाचन आयुक्त की सहायता के लिए निर्वाचन आयुक्त के पद पर नियुक्त किया था? मतलब जब भारत, जब संविधान बना था ना, ठीक है, तो संविधान बनने के बाद जो निर्वाचन आयोग था, क्लियर, उस, वो केवल एक सदस्य ही था, मगर राष्ट्रपति ने एक समय आया जिसमें निर्वाचन आयोग, जो मुख्य निर्वाचन आयुक्त था, उसकी सहायता करने के लिए दो लोगों को और अपॉइंट किया था, तो टोटल तीन, जो अभी वर्तमान में तीन है ना, तो ये तीन सदस्य कब से हुआ ये पूछ रहा है वो। क्लियर? तो देखते हैं ऑप्शन। ऑप्शन है आपका 1986, 1987, 1988, 1989। तो तीन सदस्यीय ये हुआ 1989 में। कब हुआ? 1989 में ये तीन सदस्यीय वाली संस्था बना। इससे पहले वो एक सदस्य था बस। ठीक है, क्लियर? चलो देखते हैं।
भारत के निर्वाचन आयोग के कार्य, तो निर्वाचन आयोग के कार्य बताओ। संसद एवं राज्य विधानमंडलों के सभी चुनाव कराना, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के लिए चुनाव कराना, किसी राज्य में स्वतंत्र एवं निष्पक्ष चुनाव के लिए अनुकूल दशा न होने पर राष्ट्रपति शासन लगाए जाने की संस्तुति करना, निर्वाचन सूचियां तैयार कराने के कार्य का निरीक्षण, निर्देशन, नियंत्रण करना। तो पहला तो ये है कि संसद और राज्य विधानमंडल के सभी चुनाव कराना, बिल्कुल सही। राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के लिए चुनाव कराना, बिल्कुल सही। किसी राज्य में स्वतंत्र निष्पक्ष चुनाव के लिए अनुकूल दशा ना होने पर राष्ट्रपति शासन लगाए जाने की संस्तुति नहीं। चाहे अनुकूल दशा अगर नहीं है ना, कानून व्यवस्था अगर उस राज्य की बिगड़ गई है तो वो अनुशंसा करेगा राज्यपाल, ना कि निर्वाचन आयोग करेगा। ठीक है, राष्ट्रपति शासन लगाने की अनुशंसा वो नहीं करता। ठीक, तो तीसरा तो होगा नहीं। और चौथा है आपका निर्वाचन सूचियां तैयार कराने के कार्य का निरीक्षण, निर्देशन, नियंत्रण करना, तो चौथा भी होगा। तो ऑप्शन देख लो, एक सही, एक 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 है, दो सही, दो दो, ये वाला कट गया, ठीक, ये कट गया तो ये भी कट गया, क्लियर। और उसके बाद तीसरा तो लेना ही नहीं, तो ये कट गया, तो answer is D, A sorry B, answer क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। ठीक है, क्लियर। चलो देखो, मध्यावधि चुनाव कब कराया जाता है? समय के पूर्ण होने से पहले ही जब लोकसभा भंग हो जाए, जब कोई निश्चित सदस्य अपना पद त्याग देता है, निश्चित सदस्य खतरनाक वर्ड, मतदान के समय जब कोई अंतर ना हो, जब कभी मंत्रीगण किसी पार्टी से अपना त्याग पद दे दे। तो मध्यावधि चुनाव तभी होता है जब समय से पहले ही क्या हो जाए, कोई भी सभा भंग हो जाए। ठीक है, तो समय से पहले अगर लोकसभा भंग हो जा रही है तो ही मध्यावधि चुनाव कराया जाता है। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा, ए। जैसे अभी महाराष्ट्र में चल रहा था, ठीक, कि विधानसभा को भंग करके मध्यावधि चुनाव कराने की बात कर रहे थे, वो शिवसेना वाला मैटर जो चल रहा था, क्लियर है, तो समय से पहले उसको भंग करने की बात कर रहे थे और तुरंत उसका चुनाव कराने की बात कर रहे थे, तो इसी को बोलते हैं मध्यावधि चुनाव। तो समय से पहले अगर भंग हो गई है संस्था, मतलब विधानसभा या लोकसभा, तो उसके बाद जब तुरंत चुनाव कराया जाता है तो उसी को कहा जाता है मध्यावधि चुनाव। ठीक, क्लियर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित के निम्नलिखित दो वक्तव्यों पर विचार कीजिए। ए, मुख्य चुनाव आयुक्त को संवैधानिक प्रस्ताव के बिना नहीं हटाया जा सकता, इसका आंसर आप लोग दोगे इस क्वेश्चन का आंसर। ठीक, तो कथन है मुख्य चुनाव आयुक्त को संवैधानिक प्रस्तावों के बिना नहीं हटाया जा सकता, कारण मुख्य चुनाव आयुक्त एक संवैधानिक व्यक्ति है। ऑप्शन ए और आर दोनों सही, आर ए की सही व्याख्या करता है, ए और आर दोनों सही है तथा आर ए की सही व्याख्या नहीं करता, ए सही है लेकिन आर गलत, ए गलत है लेकिन आर सही। इसका आंसर आप लोग दोगे ईमानदारी से, ठीक, इसका आंसर आप लोग दोगे बिल्कुल ईमानदारी से देंगे, अच्छे से पढ़ करके, और क्वेश्चन को पहले पढ़ा करो, समझा करो, उसके बाद आंसर दिया करो, फटाक से आंसर मत दिया करो। ठीक है, क्लियर। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट्स बॉक्स में मुझे बताएंगे। ठीक है, चलो दिनेश गोस्वामी समिति का संबंध था बैंकों में राष्ट्रीयकरण की समाप्ति से, निर्वाचन सुधारों से, पूर्वोत्तर से उपद्रव समाप्त करने के उपायों से, चकमा समस्या से। चकमा समस्या मतलब डॉगेज प्रॉब्लम, मतलब ऐसी समस्याएं आ जाना फालतू का, मेरे को नहीं समझ में आता वो वर्ड, ठीक है। तो दिनेश गोस्वामी किससे संबंधित था? निर्वाचन सुधारों से संबंधित था। किससे? निर्वाचन सुधारों से। क्लियर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसका संबंध चुनाव आयोग से नहीं है? चुनाव की अधिसूचना जारी करना, चुनाव चिन्ह का बंटवारा करना, चुनाव की वैधता का निपटारा करना, चुनाव शांतिपूर्ण ढंग से संपन्न कराना। ध्यान दो, नोटिफिकेशन, चुनाव की अधिसूचना जारी नहीं करता चुनाव आयोग। केंद्र में अगर चुनाव की घोषणा हो रही है, अधिसूचना हो रही है, तो केंद्र में राष्ट्रपति अधिसूचना जारी करता है और राज्य में राज्यपाल अधिसूचना जारी करता है, ठीक है। ध्यान देना, ये काम बस नहीं करता कौन? चुनाव आयोग, नोटिफिकेशन जारी नहीं करता, ठीक है। क्लियर, याद रखना, केंद्र में अगर होगा तो राष्ट्रपति करेगा, राज्य में अगर होगा तो राज्यपाल करेगा, बाकी सब काम करेगा वो, ठीक। क्या क्या? चुनाव चिन्ह बांटेगा, चुनाव की वैधता का निपटारा करेगा, शांतिपूर्ण चुनाव से संपन्न कराना। भारत के निर्वाचन, विभिन्न निर्वाचनों के लिए निम्नलिखित में से कौन कौन सी निर्वाचन प्रणालियां स्वीकृत की गई हैं, ठीक है। <clears throat> वयस्क मताधिकार के आधार पर प्रत्यक्ष निर्वाचन प्रणाली, एकल संक्रमणी मत के द्वारा अनुपातिक प्रतिनिधित्व की प्रणाली, अनुपातिक प्रतिनिधित्व की सूची प्रणाली, अप्रत्यक्ष निर्वाचन की संचयी मतदान प्रणाली। भारत के विभिन्न निर्वाचनों के लिए निम्नलिखित में से कौन कौन सी निर्वाचन प्रणाली है, ठीक है। एक दो, एक दो तीन, एक तीन, दो तीन चार। तो कौन कौन सा निर्वाचन सिस्टम है? तो पहला है तो वयस्क वाला है, ठीक, एकल संक्रमणी मत द्वारा अनुपातिक प्रतिनिधित्व जो राष्ट्रपति का होता है, ठीक, अनुपातिक प्रतिनिधित्व की सूची ये तो बिल्कुल नहीं होता, अप्रत्यक्ष निर्वाचन की संचयी मतदान प्रणाली ये होता है। तो एक दो और चार, sorry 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 wait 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 wait, ये नहीं होता, सॉरी चौथा नहीं होता, संचयी मतदान प्रणाली नहीं बनाता वो, सॉरी बिल्कुल गलत है। तो आंसर इज एक दो तीन होगा, सॉरी एक दो तीन, चौथा नहीं। अप्रत्यक्ष निर्वाचन की संचयी, संचयी मतलब होता है <clears throat> voting system of indirect election, cumulative voting system of indirect election, संचयी मतदान की प्रणाली मतलब किस प्रकार से होगा, इस प्रकार की बातों को वो डिसाइड नहीं करता, ठीक है, क्योंकि चुनाव के लिए, निर्वाचन के लिए नियम कानून बनाने का अधिकार है कि संसद के द्वारा कि किस प्रकार से नियम बनाएगी वो निर्वाचन से संबंधित, ठीक है, उस निर्वाचन, उस बनाए गए नियमों को फॉलो करेगा कौन, निर्वाचन आयोग। तो इस प्रकार की संचयी मतदान प्रणाली तैयार नहीं करता निर्वाचन आयोग, तीनों करेगा। सॉरी मैं मिस्टेक कर दिया था, थोड़ा हड़बड़ा गया था, क्लियर। तो आंसर इज एक दो और तीन होगा इसका, सी, चौथा नहीं होगा, संचयी मतदान प्रणाली नहीं बनाता वो, क्लियर है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में तीनों सूचियों से संबंधित व्यवस्था निम्नलिखित में से कहां से ली गई है? तीन सूची है ना, केंद्र सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची। तो <clears throat> यूएसए के संविधान से, ऑस्ट्रेलिया के संविधान से, कनाडा के संविधान से, भारत सरकार अधिनियम 1935 से। इसका आंसर भी आप लोग दोगे, दो क्वेश्चन का आंसर आप लोग दोगे कि भारत में जो तीन सूचियां हैं ना, केंद्र सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची, वो इन तीनों में से कहां से ली गई है। ठीक है, क्लियर। सच में अगर पढ़ रहे हो ना, एकदम सच में सीरियस हो गए हो ना पढ़ाई को लेकर के, तो आंसर जरूर देना, और अगर जो सीरियस नहीं है वो कृपया आंसर ना दे। सिंपल सा डायरेक्ट सी बात है, ठीक है, क्लियर। हाँ, क्योंकि टाइम पास नहीं हो रहा है ना यहाँ पर, है ना। अगर सच में सीरियस हो तो एकदम मुझे आंसर दे देना और सभी देना, और अगर सीरियस नहीं हो तो कोई ज़रूरत नहीं है आंसर देने की, ठीक है। वीडियो पसंद आए तो देख लेना, नहीं पसंद आए बिल्कुल मत देखना, ओके, ठीक। हाँ, ध्यान देना, आप अगर पढ़ाई नहीं कर रहे हैं तो ये नुकसान आप किसी और का नहीं, आप अपने खुद का कर रहे हो। समझ में आ रहा है? हाँ, इसीलिए अपना नुकसान मत करो, क्योंकि आपके नुकसान के साथ साथ आपके परिवार वालों का भी नुकसान जुड़ा है। समझ में आ रहा है बात? ठीक है। तो अगर ईमानदार हो, अगर सच में पढ़ाई कर रहे हो, एकदम सीरियस हो, एकदम गंभीर हो कि नहीं मुझे पोस्ट पाना ही है, तो आंसर मुझे दे देना दो क्वेश्चन का, जो पहले पूछ चुका हूं और एक ये वाला क्वेश्चन, वरना फिर आपकी मर्जी। मेरा काम है मैं ईमानदारी से आपको पढ़ा दूं, मैं आपको हर चीज़ें बताऊं ताकि आपको किसी प्रकार की कोई समस्या ना हो, और आपका काम है कि आप ईमानदारी से पढ़ाई करो, ठीक, क्लियर। चलो, तो दो क्वेश्चन का आंसर आप लोग दे देना, ठीक। तो इसका आंसर देंगे कि कहां से ली गई है तीनों सूचियां। यदि समवर्ती सूची के किसी विषय पर राज्य विधानमंडल द्वारा निर्मित अधिनियम उस विषय पर संसदीय अधिनियम परस्पर विरोधी हो तो, कहने का मतलब यह है कि अगर समवर्ती सूची जो है उस पर अगर कोई विषय है, ठीक, उस विषय पर अगर राज्य सरकार और केंद्र सरकार दोनों अगर नियम बनाते हैं तो क्या होगा, ठीक है। ये क्वेश्चन है, क्वेश्चन को पहले समझो। जो नियम पहले बना है वह दूसरे पर अभिभाषी होगा, जो नियम बाद में बना है वो पहले पर अधिभाषी होगा। संसदीय अधिनियम राज्य अधिनियम पर अभिभाषी होगा। संसद और राज्य विधानमंडल दोनों को पुनः अधिनियम निर्माण करना होगा। नहीं, अगर समवर्ती सूची पर नियम बना रहे हैं केंद्र और राज्य दोनों, तो पहला प्रेफरेंस केंद्र के ही कानून को दिया जाएगा, क्लियर, ना कि राज्य के। तो आंसर क्या हो जाएगा? सी, कि संसदीय अधिनियम राज्य अधिनियम पर अभिभाषी मतलब मुख्य होगा, उसी के ऊपर ज्यादा प्रभाव पड़ेगा, किसका? संसदीय अधिनियम का, ठीक, उसको प्रेफरेंस दिया जाएगा पहले। क्लियर है? ठीक, ध्यान देना।
कि अगर समवर्ती सूची पर नियम बना रहे हैं तो पहले केंद्र का नियम माना जाएगा, फिर देखेंगे बाद में राज्य का। मगर मुख्य रूप से किसका पावर होगा? केंद्र का ही होगा, भले दोनों को अधिकार दिया गया समवर्ती सूची में कानून बनाने का। ठीक है, चलो नेक्स्ट। भारतीय संविधान के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? One, stock exchange, post office saving bank, लोक स्वास्थ्य। ठीक, तो समवर्ती सूची, केंद्र सूची, राज्य सूची के विषय है, तो कौन सा सुमेलित नहीं है? तो वन समवर्ती सूची का विषय है, बिल्कुल। पोस्ट ऑफिस सेविंग संघ का है, बिल्कुल। स्वास्थ्य किसका है? राज्य का है। स्टॉक एक्सचेंज राज समवर्ती का नहीं है, क्योंकि स्टॉक एक्सचेंज आपका केंद्र का है, तो ये केंद्र सूची का विषय है, ना कि राज्य सूची का विषय है। ठीक है ना, क्लियर? तो आंसर इज बी, बी गलत है। स्टॉक एक्सचेंज किस में जाएगा आपका? केंद्र की सूची में जाएगा। क्लियर है? ठीक है, ओके, चलो। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत हिंदी को राजभाषा के रूप में दर्जा प्रदान किया गया है? ध्यान दो, <clears throat> राजभाषा ना, ठीक है ना, राष्ट्रीय भाषा नहीं है हिंदी, नेशनल लैंग्वेज नहीं है ना, ध्यान देना, राजभाषा है वो, जिसमें राज्य, केंद्र और राज्य सभी में समान रूप से बोले जाने वाली भाषा है वो। ठीक है, हमारा कोई स्पेशल कोई लैंग्वेज नहीं है। ठीक, क्लियर, वो केवल राजभाषा है। तो कौन से आर्टिकल में है? 248A, 246A, 243A, 245A। तो क्या है वो? 243A आंसर है। कौन सा राजभाषा किसमें है? 243A में है वो। ठीक, चलो नेक्स्ट। संविधान के किस अनुच्छेद में यह व्यवस्था किया गया है कि प्रत्येक राज्य शिक्षा के प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा की पर्याप्त सुविधाओं को उपलब्ध कराने का प्रयास करेगा? मतलब कौन से आर्टिकल में कहा गया है कि राज्य सरकार ऐसा करेगी कि प्राथमिक शिक्षा किसमें मिले? मातृभाषा में मिले। ठीक है, तो मातृभाषा में लेने के लिए कौन सा आर्टिकल है? सिंपल सा है आपका आर्टिकल 350 ए। ठीक, किसमें? मातृभाषा में शिक्षा ग्रहण करना प्राथमिक स्तर तक की। क्लियर है? चलो नेक्स्ट। नेक्स्ट क्या? थैंक यू बोलते हैं। ठीक, क्लियर? चलो थैंक यू, धन्यवाद। ठीक, समझ में आया? इतना पढ़ना है आपको इस आर्टिकल में, समझ में आ रहा है? दो क्वेश्चन का आंसर दे देना, बार बार, हर बार मैं देता हूं आंसर, मतलब हर बार क्वेश्चन देता हूं आप लोग को, और देखता हूं तो मुश्किल से कुछ ही लोग आंसर देते हैं, बाकी लोग सीरियस नहीं हो क्या पढ़ाई को लेकर के? सीरियस हो जाओ, फिर से रिपीट कर रहा हूं, ये मौका अगर गया ना पुलिस बनने का, तो पता नहीं कब आएगा फिर दोबारा मौका। तो कम से कम जो समय मिला है ना, सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि अभी प्री का डेट डिक्लेयर नहीं है, समझ में आ रहा है? ठीक, तो इसीलिए एकदम गंभीर हो जाओ, बिल्कुल मजाक मत करो अपने कैरियर के साथ, बिल्कुल मजाक मत करो। ठीक है, ओके, तो एकदम गंभीर होकर के पढ़ाई करो, और किसी प्रकार का कोई डाउट होता है तो पूछो।
नहीं पूछोगे तो मैं कोई भगवान नहीं हूं जो मन की बात को पढ़ लूंगा, ठीक है, क्लियर। तो बताओ जो भी प्रॉब्लम हो रही है स्टडी को लेकर के, पूरा सॉल्व किया जाएगा, ठीक, और आंसर दो, समझ में आ रहा है, ठीक। तो चलो नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। और जैसा मैंने कहा कि जो हमारा नगरीय निकाय पंचायत का जो टॉपिक है वो मैं लास्ट लेक्चर में बताऊंगा, अभी नहीं। मस्त अच्छे से आराम से उसको करेंगे ताकि उसमें से क्वेश्चन आना ही है, वो एकदम कंफर्म है। तो उसको ऐसा मैनेज कर रहा हूं मैं कि उसमें से अगर किसी प्रकार का क्वेश्चन आए तो आपसे जरूर बने। क्लियर है, ठीक। तो चलो नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट लेक्चर में फिर से मुलाकात करेंगे अपन। तब तक अच्छे से पढ़ाई करो, खूब मेहनत करो, क्लियर, क्योंकि आर या पार, पैदल या car. Thank you so much.